ये मैंने अजीत भाई साहब इसलिए कर दिया कि अब ये भी निमंत्रण देने के लिए इनको छोड़ा गया, परोल दी गई है। मैं इनका एक छोटा सा डेटा दे दे रहा हूँ। ये जो राम रहीम साहब हैं, ये लड़की के बलात्कार, हत्या सब में आरोपी नहीं है, सजा मिल चुकी है, ये सजा याफ्ता है। ये इनका एक डेटा कल निकला है, सचिन गुप्ता जी ने दिया फरवरी 2022 में। ये जो बीजेपी जब इनको वोट का टाइम आता है तो इनको परोल देती है और इतने लंबे लंबे समय तक देती है। मतलब हत्या और बलात्कारी को इस देश में कितनी सुविधाएँ मिल रही जरा सुन लीजिए। फरवरी 2022 में 21 दिन की परोल, पंजाब विधानसभा, जून 2022 पंजाब विधानसभा का चुनाव था, जून 2022 में 30 दिन की परोल, हरियाणा नगर निकाय चुनाव, अक्टूबर 2022 में 40 दिन की पैरोल, आदमपुर सीट का चुनाव, जुलाई 2030 में 30 दिन की पैरोल, हरियाणा पंचायत का चुनाव, नवंबर 2023 में 21 दिन की पैरोल, राजस्थान विधानसभा का चुनाव, जनवरी 2024 में 50 दिन की पैरोल, राम जन्मभूमि की प्राण प्रतिष्ठा और लोकसभा का चुनाव। अब ये हमारा जो हम इसमें संयोग से भाई हिंदू ज़्यादा बैठे हुए हैं, ये हमारे राम जन्मभूमि के ये लोग, अजीत भाई साहब मैं आपसे सिर्फ़ इतना समझ लूँ, आज जो जो नहीं गया था वो रामद्रोही है, मतलब ये तो उन्होंने डिक्लेयर कर दिया, जो आज के आयोजन में नहीं गया वो रामद्रोही, देशद्रोही और मालूम नहीं क्या क्या द्रोही। अडानी जी कहाँ थे? क्या अडानी जी रामद्रोही हैं या देशद्रोही हैं, या अडानी जी अमीर आदमी नहीं है कि उनकी सब, क्योंकि हमारे हिसाब से तो अमीर आदमी वही है, अंबानी जी को बुलाया गया था। ये देखिए, ये किसी की हिम्मत नहीं है इस समय देश में, जो लोग बुलाए गए थे उसमें किसी की हिम्मत नहीं थी ना कहने की। कल सुबह तक नहीं, शाम तक ईडी, सीबीआई, इनकम टैक्स, मालूम नहीं कौन कौन सी संस्थाएँ दरवाजे पे पहुँच जाती। अडानी जी कहाँ थे? वहाँ एक सज्जन और दिखाई दिए, जरा उस पर भी छोटे अंबानी जी दिखाई दिए। छोटे अंबानी जी जो लंदन में भोपू लेके समझाए हैं कि वो दिवालिया हो गए, दिवालिया हो गए, दिवालिया हो गए, वो वहाँ घूम रहे थे। वहाँ पे मैं जरा इस पे भी आपसे एक वो ले लूँ कि हमारे हिंदू धर्म के ये लोग पोस्टर बॉय हैं, पोस्टर बॉयज ऑफ हिंदू धर्म। राम रहीम, अनिल अंबानी, अडानी जी नहीं आए, अडानी जी मालूम नहीं क्यों नहीं आए, उनको क्यों नहीं बुलाया गया। मैं एक जरा आप पे ले लूँ, और जो उधर राहुल गांधी को जिस तरह से रोज तंग किया जा रहा है, राहुल गांधी को छोड़ के अगर कोई होता तब तक छोड़ के भाग आया होता। उनके साथ ना केवल तंग किया जा रहा है, उनको जितने तरह से प्रताड़ित किया जा सकता है, मतलब मानसिक रूप से उनके बारे में क्या क्या नहीं कहा जा रहा है कि ऐसे कर देंगे, वैसे कर देंगे, धमकी, गंदी खराब बातें, ये सारी चीजें कही जा रही हैं। दोनों पे एक एक छोटे छोटे वक्तव्य आपके। अजीत भाई साहब।
आनंद जी, मैं तो पिछले बार भी जब हम प्रोग्राम किए थे तो मैंने आर्ग्यू किया था कि राम सिर्फ़ मर्यादा पुरुषोत्तम ही नहीं, वो तो एक तरह से मेटाफर है आइडिया ऑफ़ इंडिया के लिए। मैंने यहाँ तक कहा था कि ये हमारे यहाँ दो ही एपिक माना जाता है लार्जली महाभारत और रामायण। और ये जो है एक तरह से कहिए तो ये मैं इनफैक्ट कुछ स्कॉलर्स के किताब पढ़ रहे थे आज, जो जिन्होंने वेस्टर्न स्कॉलर्स वेंडी डोनिगर हैं, बाकी लोग हैं तो वो आर्ग्यू कर रही थी कि राम बहुत ही इंटरेस्टिंग फिगर हैं एक तरह से कहिए तो रिलीजियस फिगर हैं पर साथ ही साथ जब पहली बार उनके बारे में लिखा गया, वाल्मीकि रामायण ने जब कल्पना किया तो उस समय वो रिलीजियस फिगर नहीं थे। वो इनफैक्ट उस समय एक तरह से कहिएगा कि कल्प काल्पनिक फिगर थे, जो कि यूनिटी का सिंबल दिए थे। तो एक तरफ़ तो वो मतलब नैरेटिव है हिंदुइज्म का कह लीजिए या अपने इतिहास का, कि वो एक तरह से यूनिटी के सिंबल थे, मर्यादा पुरुषोत्तम थे, वैल्यूज़ वैल्यूज़ के तरफ़ देखिए तो यूनिवर्सल वैल्यूज़ के लिए वो स्टैंड करते थे, सैक्रिफाइस हो या लॉयल्टी हो या मान लीजिए कर्म हो या या राज्य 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 को छोड़ देना, मतलब राजा जो है वो राज्य को चौदह साल के लिए छोड़ के वनवास चला जाता है और वहाँ जाके बानरों के साथ रहता है, वहाँ जाके शबरी के साथ, मतलब पूरा इतिहास है इसका। और एक तरफ़ ये नैरेटिव जो हम देख रहे हैं आज, मतलब this is neither spiritual nor कह सकते हैं कल्चरल नॉर रिलीजियस, ये तो मतलब ओपनली पॉलिटिकल तो खैर है ही, मुझे तो पॉलिटिक्स भी समझ नहीं आता है, क्योंकि आइडिया था हिंदुत्व राजनीति का कि अयोध्या में ये क्रिएट करके हिंदूज में यूनिटी लाएँगे, तो सबसे बड़े जो चारों शंकराचार्य हैं वही क्वेश्चन कर रहे हैं। तो आज तो मुझे अजीब सिचुएशन लग रहा है देश में कि हिंदुइज्म ही डिवाइडेड हो गया है बिटवीन द रिलीजियस लीडर्स और बिटवीन द पॉलिटिकल लीडर्स. ये जो नया हिंदुत्व वर्सेस हिंदू वो सामने आ गया है एक तरह से। तीसरा मुझे ये नहीं समझ आता, ज़िंदगी भर हम इलेक्शन ही का स्टडी किए कि ये इलेक्शन में कैसे हेल्प करेगा इनको, क्योंकि इनका तो जो मेजॉरिटी था नॉर्थ इंडिया में वो तो अपने चरम सीमा पर पहुँचा हुआ है। 2019 में तो ये करीब करीब स्वीप किए थे नॉर्थ इंडिया को, तो उससे ज़्यादा वोट क्या दोबारा आ जाएगा? अब वोट भी आएगा तो वो सीट में कहाँ कन्वर्ट करेगा? तो मुझे तो इसका पर्पज ही समझ नहीं आता है। एक तरह से अंग्रेज़ी में कहा जाता है थिएटर ऑफ़ द एब्सर्ड, वो theatre of the absurd create कर दिया है। और एक आपने जो कहा कि डिफरेंट टाइप क्रिमिनल एलिमेंट्स, हर तरह का टेरर एलिमेंट्स को लेके कंबाइन कर दिया गया। और उसके दूसरे तरफ दूसरा नैरेटिव जो आपने पॉइंट आउट किया, जो डॉक्टर सीपी राय ने मेंशन किया कि राहुल गांधी जो स्टार्ट किए साउथ से नॉर्थ, उसके बाद ईस्ट से वेस्ट, ये दोनों भारत जोड़ो यात्रा और भारत जोड़ो न्याय यात्रा, ये मुझे पता भी नहीं था। डॉक्टर सीपी राय ने कहा कि रामचंद्र जी और कृष्ण भगवान ने ये यात्रा किए थे। तो एक तरह से ये तो मतलब असली रिलीजियस यूनिटी का सवाल है, ये स्पिरिचुअल यूनिटी, नेशनल यूनिटी का सवाल है, जो राहुल गांधी एक तरह से दोबारा स्टार्ट किए। पास्ट में भी हिस्टोरिकली चंद्रशेखर एक यात्रा किए थे साउथ से नॉर्थ तक, जबकि माने कंट्री बिल्कुल क्राइसिस फेस कर रहा था। बीच में और भी कुछ लोग यात्रा किए हैं। ये देश तो एक तरह से देखिए तो ड्यूरिंग नेशनल मूवमेंट काफी सारा यात्रा होता था। तो यात्रा का जो एक सिंबल है कि लोगों के बीच में जाना, वहां पर ना कोई सिक्योरिटी है, ना आपको कोई रोक रहा है कोई मंदिर से आने में। तो ये एक नैरेटिव और दूसरा नैरेटिव, और मीडिया जो है सिर्फ एक नैरेटिव को कवर करती है और दूसरे को बिल्कुल इग्नोर करती है। ये जो अनफेयरनेस है यहाँ पे कह सकते हैं, जो मेन स्ट्रीम मीडिया है, जो मीडिया आजकल टो, टोटली कॉर्पोरेटाइज कर गई है, ये दोनों नैरेटिव में इतना शार्प डिफरेंस है। और उसके बाद राहुल गांधी के यात्रा पर अटैक, यहाँ तक कि असम के चीफ मिनिस्टर ने मतलब उनका जो लैंग्वेज था कि ये उन्होंने शायद कहा था कि ये तो मुसलमानों का यात्रा है, तो इस तरह का जो लैंग्वेज है, मियाँ मियाँ यात्रा उन्होंने कहा, ये जो लैंग्वेज है उसी आदमी का जो पहले कांग्रेस पार्टी में एक जमाने में पॉलिटिशियन था वहां का, तो ये बिल्कुल, और उसके बाद जो है टेरर अटैक उसके ऊपर, इनफैक्ट मैंने और भी कुछ रिपोर्ट्स पढ़ा जिसमें था कि ये जो काम करती हैं विमेन जो काम करती हैं हेल्थ फ्रंट पे, तो उनको जो है उनको उस जगह आने नहीं दिया गया, और भी तरह तरह का मतलब टेरर टैक्टिक्स। तो ये ये तो डेमोक्रेसी है ही नहीं, ये तो एक तरह से कहिएगा अगली मेजोरिटेरियनिज्म हो गया है, और मीडिया जो है उसके साथ साथ चल रहा है। ये जो अगली फेस हो गया है डेमोक्रेसी का, एक एक, एक जमाना था, हम मैं हमेशा सोचता हूं कि 1947 में जब एक तरफ कहिए कि मिलियंस ऑफ लोग दोनों तरफ रिलीजियस रायट्स में मर रहे थे पाकिस्तान और भारत में, और जिसके 1942 में जब मिलियंस का डेथ हुआ ड्यूरिंग the Bengal famine, उस समय भारत को यूनाइट किया गया, उस समय आइडिया ऑफ इंडिया का कल्पना किया गया। वो भारत जो कि मतलब पूरे विश्व में एक तरह से स्टेलर एग्जाम्पल था, कह सकते हैं कि इंडस्ट्रियल डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी दुनिया भर में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद आया। भारत ही एक ऐसा देश है दुनिया में जहां पर एग्रेरियन डेमोक्रेसी पहली बार आया, इंडस्ट्री, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के पहले आया, और वो 75 साल बाद आज एक तरह से मॉडर्न पोस्ट इंडस्ट्रियल सोसाइटी बनना चाहिए, तो हम जो है रिग्रेस कर रहे हैं। सेकुलर प्रिंसिपल जब एस्टैब्लिश हुआ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स के टाइम में, लंबा डिबेट है उस पर कि भाई क्यों कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिबेट्स में सेकुलरिज्म मेन प्रिंसिपल क्यों होना चाहिए, वो आज बिल्कुल रिग्रेस कर रहा है, हम बैकवर्ड्स जा रहे हैं। जेएनयू जहां मैं रहता हूं, आज मैं सुबह सुबह वॉक के लिए निकला तो मैंने देखा कि बहुत सारे लोग वो आ, कह सकते हैं एक तरह से भगवा वस्त्र पहन के घूम रहे थे, और आ, मुझे तो आश्चर्य लग रहा था, आज तक जेएनयू में मैंने कभी नहीं देखा छात्रों को उस तरह के वस्त्र पहन के इम्पोज किया जाता है बाहर से, तो ये बड़ा शॉकिंग लगता है। डॉक्टर शशि शेखर सिंह भी दिल्ली यूनिवर्सिटी के बारे में बता रहे थे कि चारों तरफ जो है एक तरह से पहले छुट्टी कर दिया गया और उसके बाद जो है तरह तरह का रिलीजियस फंक्शन चल रहा है कैंपस के अंदर। तो ये जो है ना, मतलब बिल्कुल एक तरह से कह सकते हैं कि डेमोक्रेसी का डिक्लाइन, सेकुलरिज्म का डिक्लाइन, मीडिया का डिक्लाइन और इतिहास का डिक्लाइन।
जी।
भारत जो है आज स्टेलर एग्जाम्पल बनना चाहिए था ऐसा डेमोक्रेसी का जो वर्ल्ड में शायद नहीं है, इस कारण इतना डाइवर्सिटी है, और उस डाइवर्सिटी को खत्म करके एक तरह से यूनिफॉर्मिटी इंपोज कर देना, चाहे वो राम मंदिर के नाम पर हो, चाहे वो कोई यात्रा को रोकने के लिए, तो ये बड़ा ही बहुत एम्बैरेसिंग सिचुएशन है।
जी। जी। जी।
और इस पे कुछ भी कहना आगे, मतलब हम लोग सब लोग स्पीचलेस हो जाते हैं।
जी जी। मुझे तो कभी कभी ये लगता है कि आज की तारीख में जिस जिस सनातन धर्म को मैं मानता था वो सनातन धर्म ये तो नहीं है जो हो रहा है। मैं हिंदू प्रैक्टिसिंग हिंदू मैं बार बार कहता हूँ, आपको नहीं लगता है कि सही में जो ये लोग कहते थे कि हिंदू धर्म खतरे में है, इन हिंदुत्व वाले लोगों से हिंदू धर्म खतरे में है, ऐसा समय आ गया, ऐसा मुझे लगता है। और मुझे लगता है कि जो भी हिंदू धर्म को प्रैक्टिस करता है, जो भी हिंदू, उन हमारे आप और इन सबका, इन लोगों को के खिलाफ खड़े होकर बोलना बहुत आवश्यक है, क्योंकि हमारे धर्म के ऊपर ये अजीब अजीब तरह के आ, काम कह रहे हैं। अजीत भाई साहब, आपको लगता है कि हम एनी हिंदू जो हुआ है उसको इस समय खड़े होकर अपने धर्म के लिए जो ये छद्म हिंदुत्व की बात करते हैं उनके अगेंस्ट बोलने का समय आ गया है? अजीत भाई साहब।
बिल्कुल आनंद जी, मैं मानता हूँ, मैं पिछले बार भी बताया था कि मैं तो उस जगह से हूँ जहाँ उस जगह से आता हूँ, मधुबनी से, मिथिला मिथिला का सेंटर, जहाँ पर राम का शादी हुआ था, ससुराल था। और हमेशा हम लोग के यहाँ सीताराम और जितनी पेंटिंग हमारे यहाँ होती है, जितना कल्चरल फ़ंक्शन मैंने अपनी माँ को देखा है, चाची को देखा है, पीसी पीसी को देखा है, हमेशा सीता और राम का ही चित्र बनाती थी और कोबर घर में डालती थी। वो एक हिंदुइज्म है। और दूसरा ये हिंदुत्व वाले ये गुंडई जो करते हैं, मतलब क्या कितना डिफरेंस है दोनों में, क्या कॉन्ट्रास्ट है। एक तरफ़ कहिए तो राम है और एक तरफ़ कहिए तो ये इनको अब रावण भी नहीं कह सकते हैं, उससे भी बुरे हैं ये। तो ये जो कॉन्ट्रास्ट है ना, ये यदि हम इसको आगे बढ़ के अपने हिंदुइज्म को नहीं बचाएँगे इस हिंदुत्व फोर्सेस को से, तो हिंदुइज्म खतरे में आ जाएगी। इनफैक्ट शशि शेखर जी ने बड़ा अच्छा पॉइंट कहा कि आप यदि सोशलिस्ट हैं, कम्युनिस्ट हैं, तो आप पर ये प्रहार करेंगे। अब तो ये हाल है कि आप शंकराचार्य हैं तो आप पर ये प्रहार करेंगे। जितने भक्त लोग हैं जेएनयू में बात कर रहे थे, आ, मैं एक जगह खड़ा था तो कह रहे थे ये शंकराचार्य बड़े पॉलिटिशियन हैं, शंकराचार्य पॉलिटिशियन हैं और प्रधानमंत्री जो है रिलीजियस हो गए हैं। मतलब अजीब के तरह का सिचुएशन है, जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं गेस्टाल्ट स्विच, वो हो गया है। और सीपी राय साहब ने एक बड़ा अच्छा पॉइंट कहा कि भाई ये जो अबू धाबी में सबसे बड़ा मंदिर ही नहीं बना है, ओमान में आज से नहीं करीब करीब 80 साल पुराना दो बड़ा टेंपल है ओमान में, मस्कट के अंदर, एक शिव का और एक एक राम का, राम और कृष्ण का। तो और आज से नहीं, और वो सेंटर ऑफ़ मन पूजा है। मैंने तो जितना नॉन हिंदू वहाँ देखा है वो हिंदू से ज़्यादा। मैं मस्कट में दो साल था और सही बात बाकी जगह भी एक से एक, मैंने यहाँ तक कि कबीर के नाम पर लॉस एंजलिस शहर में एक मंदिर देखा है, और बड़ा भव्य मंदिर। तो वहाँ का लिबरलिज्म देखिए, और ये एक नया जो है, ये नया हिंदुत्व फेनोमेना, तो हमको सीधा सीधी ये सवाल करना है कि हमारा हिंदुइज्म वर्सेस आपका हिंदुत्व।
और इसको जो है बचाना, इस पर स्कॉलरशिप को डालना, और ये जो हम मोनोपोली कर दिए हैं हम लोग भी, मतलब मिडिल क्लास इंटेलेक्चुअल्स और ये ऑपोजिशन लीडर्स, ये कि पूरे हिंदुइज्म को ये मोनोपोली दे दिया गया है बीजेपी को, ये सबसे बड़ा गलती हुआ है। और इसको रेस्क्यू करना सबसे बड़ा political project, religious project, spiritual project होगा।
जी।